हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में एक नए प्लांट केयर के साथ आई हूँ। आज का जो प्लांट है ये है रोज़ का प्लांट, गुलाब का पौधा। इसे बटन रोज़ कहते हैं और ये बहुत छोटे छोटे साइज़ के ही होते हैं। इसका साइज़ इससे ज़्यादा बड़ा नहीं होता है फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। और इसकी खास बात है कि ये गुच्छों में फ्लावरिंग करता है। इसके एक गुच्छे में कम से कम 20 से 25 फूल तो आ ही जाते हैं और कई बार इससे भी बहुत ज़्यादा फूल आ जाते हैं अगर अच्छे से देखभाल की जाए तो। ये सर्दी और गर्मी दोनों ही सीज़नों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अभी जनवरी का महीना है फ्रेंड्स और आप सब देख सकते होंगे मेरे प्लांट में कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है बटन रोज़ की। तो इस, आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि इस प्लांट की देखभाल कैसे करें और ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए चाहे वो घर में बना कोई खाद हो या फिर कोई chemical खाद हो, हर तरह के खाद शेयर करूँगी जिसके डालने से आपके प्लांट में भी बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें बेल आइकन दबाकर, ताकि मेरे सारे प्लांट वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करती हूँ। तो ये बटन रोज़ है, इसे miniature rose भी कहते हैं। ये आप लोगों को बहुत सारे रंगों में मिल जाएगा, सफ़ेद, पीला, लाल, मरून, हर तरह के रंग में मिल जाएगा। और इस प्लांट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है फ्रेंड्स कि इसकी देखभाल सर्दियों में ख़ास तौर से बहुत अच्छे तरीके से करन, करनी पड़ती है। इसे बाहर के, अगर आपने कहीं बाहर रखा है इसे तो रात के टाइम पे आप इसे अंदर कवर्ड एरिया में रख लें ताकि इस पे ओस की बूंदें ना गिरे। अगर ऐसा होता है ओस की बूंदें और फॉग इस पे गिरता है तो ये प्लांट आपका ख़राब हो सकता है। तो इसीलिए इस प्लांट की देखभाल थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ती है सर्दियों में। तो इस प्लांट के लिए सबसे ख़ास बात यह है कि इस, आप जो भी गमला लेते हैं वो अगर मिट्टी का लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। मिट्टी का गमला किसी भी प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है। आप सीमेंट भी ले सकते हैं, सीमेंट का गमला भी, अगर आपके पास मिट्टी का पॉट नहीं है तो, या फिर आप प्लास्टिक का भी पॉट यूज़ कर सकते हैं। लेकिन प्लास्टिक का पॉट आप तभी यूज़ करें जब आपके पास कोई भी कंटेनर मिट्टी का या सीमेंट का अवेलेबल नहीं हो फ्रेंड्स। जैसा कि मैंने किया है, मेरे पास नहीं था मिट्टी का गमला, इसलिए मैंने प्लास्टिक के पॉट में ही लगाया है। तो वेल ड्रेन पॉट लें, अगर प्लास्टिक का ही पॉट है तो वो वेल ड्रेन होना चाहिए, उसकी ड्रेनेज सिस्टम अच्छी होनी चाहिए। और पॉटिंग मिक्स में बताऊं फ्रेंड्स, तो पॉटिंग मिक्स में आप थोड़ी सी मिट्टी के साथ आप इसमें चाहे तो रेत, बालू, बजरी, सैंड भी जिसे कहते हैं, आप उसको मिला सकते हैं ताकि आपका जो मिट्टी बनता है गमले का वो हल्की बन जाए, इसमें पानी देर तक ना रुके। और साथ में चाहे तो आप वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं, वो प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा होता है। चाहे तो सड़ी हुई पुरानी बहुत गोबर की खाद डालें, ये ऑप्शनल है। चाहे तो गोबर की खाद, चाहे तो वर्मी कंपोस्ट आप डाल सकते हैं। और ये मिट्टी में मिलाएं। साथ में अगर कोई फंजीसाइड पाउडर हो तो वो ज़रूर मिला लें, एक बड़ा चम्मच इसकी मिट्टी में फ्रेंड्स।
और प्लांट को हमेशा कोशिश करें कि प्लांट हमेशा बड़े गमले में ही लगाया करें, उसमें इसके रूट्स बहुत ज़्यादा फैलते हैं और जितनी ज़्यादा इसको जगह मिलेगी प्लांट्स अच्छी ग्रोथ उतनी ही करेगा और अच्छी फ्लावरिंग भी होगी आपके प्लांट में। तो साथ में इसमें अगर नीम की खली है आपके पास तो वो भी आप मिला सकते हैं दो चम्मच इसकी मिट्टी में। अगर आपके पास नीम की खली है तो वो भी दो चम्मच मिला सकते हैं। अगर आपका इतना बड़ा गमला है या इससे भी बड़ा गमला है तो उसी हिसाब से आप खाद डालें उसमें। और अगर डीएपी के कुछ दाने हैं फ्रेंड्स तो वो भी आप डाल सकते हैं। अगर 10 इंच का गमला है तो 10 दाने डालें, उससे ज़्यादा ना डालें मिट्टी में, पॉटिंग मिक्स में। और साथ में बोन मील जो हड्डियों का चूरा होता है वो फास्फोरस रिच होता है, उसमें फास्फोरस बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है हड्डियों के चूरे में। आ, वो प्लांट को फूल देने में बहुत हेल्प करता है, उसे डालने से फूल बहुत ज़्यादा आते हैं प्लांट्स में। तो वो दो बड़े चम्मच आप इस प्लांट में डाल सकते हैं। वो एक organic खाद होता है, सरसों की खली, नीम की खली और ये बोन मील जो मैंने बताया, ये सारे organic खाद होते हैं। इसका प्लांट के ऊपर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। हालाँकि इसको जो नीम खली होती है वो अगर आप ज़्यादा डाल देते हैं, मात्रा उसकी ज़्यादा हो जाती है मिट्टी में, तो प्लांट की जो पत्तियाँ होती हैं वो जलने लगती हैं और प्लांट ख़राब भी हो जाता है कई बार। तो नीम खली को थोड़ा सा कम डालें तो भी चल जाता है। नीम की खली कीड़े मकोड़ों से भी प्लांट को बचाता है, फंगस अटैक से प्लांट को बचाता है। तो ये सारी चीज़ों का मिक्सचर आप बना लें। अगर रेत नहीं है तो आप इसमें कोको पीट भी मिला सकते हैं, वो आपको किसी भी नर्सरी में मिल जाएगा, तो वो भी आप मिला सकते हैं। पॉटिंग मिक्स अच्छी बन जाएगी। उसके बाद आप इसमें कीड़े बहुत लगते हैं, ख़ास तौर से इसमें फंगस बहुत लगते हैं, जैसे कि फंगस बहुत लगते हैं जो हमारी आंखों से नहीं दिखते हैं। अगर इसकी मिट्टी ज़्यादा गीली होती है तब ये ज़्यादा अटैक करते हैं। तो हर पंद्रह से बीस दिन में इसमें अगर फंजीसाइड पाउडर अगर आप लोगों के पास है तो आप एक चम्मच एक लीटर पानी में मिलाकर इसके सारे प्लांट के ऊपर अप्लाई कर दिया करें और बाकी बचा पानी इसकी मिट्टी में डाल दिया करें, तो प्लांट आपका हेल्दी बना रहेगा। सनलाइट की बात करूं फ्रेंड्स तो इसे छः से आठ घंटे की धूप इसे चाहिए ही चाहिए। इस अगर आप इससे कम धूप दिखाते हैं तो इसमें फ्लावरिंग होगी लेकिन कम होगी और प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी नहीं होगी उतनी जितनी होनी चाहिए। इसलिए धूप, ये सनलाइट लविंग प्लांट है तो धूप इस प्लांट को पूरी तरह से दिखाएं। जितनी ज़्यादा आप इस प्लांट को धूप दिखाएंगे ज़्यादा उतनी ही फ्लावरिंग होगी इस प्लांट में। पानी इस प्लांट में कम डालें, जब मिट्टी पूरी तरह से सूखने लगे तभी पानी डाला करें। और एक बार पानी देने के बाद इस प्लांट को धूप में रखें पूरी तरह से। प्लांट को नहला दें, जब सुबह के टाइम पे नहला दें पानी शावर कर दें इस प्लांट पे, ताकि इसमें जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो भी हट जाएँ और धूप निकले तो इसकी प्लांट पूरी तरह से सूख भी जाए। अगर गीला रहता है तो प्लांट में कीड़े अटैक करेंगे, फंगस ख़ास तौर से। इन चीज़ों का ध्यान रखें। और खाद के लिए मैं बताऊँ फ्रेंड्स तो इसमें इसकी एसिडिक मिट्टी जितनी होगी ये उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग करेगी। तो घर में आप एप्पल साइडर वेनिगर होता है, जिसे सिरका भी कहते हैं, वो आप महीने में एक चम्मच एक लीटर पानी में मिलाकर डाल सकते हैं ज़्यादा फूल लेने के लिए। अगर आपके पास वो नहीं है तो आप यूज़ चाय पत्ती जो चाय बनाने के बाद बच जाता है, उसको अच्छे से धोकर सुखाकर आप इसके मिट्टी में दो बड़े चम्मच मिला सकते हैं हर पंद्रह से बीस दिन में। तो भी फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है। साथ में आप इसमें बोन मील और ये सारी चीज़ें जो मैंने पॉटिंग मिक्स में आप लोगों को शेयर किया, सरसों की खली महीने में एक से दो बार, यानी कि हर पंद्रह से बीस दिन में आप सरसों की खली का पाउडर मिला सकते हैं। बनाना पील भी बताया हुआ है मैंने, वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। ये सारी चीज़ें ऑप्शनल है या फिर आप साथ में भी दे सकते हैं कुछ दिनों के अंतराल पे। तो बनाना पील भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग होती है प्लांट्स में और बनाना पील आप किसी भी प्लांट में डाल सकते हैं। बनाना पील में पोटेशियम और मैग्नीशियम ख़ास तौर से कैल्शियम बहुत पाया जाता है तो उससे फ्लावरिंग बहुत अच्छी होगी और प्लांट का ग्रोथ भी अच्छा होगा, हेल्थ भी अच्छा होगा। और इसके अलावा आप डीएपी डाल सकते हैं। डीएपी के कुछ दाने इसमें प्लांट के पॉट के हिसाब से डालें तो अच्छी फ्लावरिंग होगी। इसके अलावा भी बहुत सारे फर्टिलाइज़र हैं, जैसे सी वीड, ये भी organic fertilizer होता है, इसके डालने से भी फ्रेंड्स और बहुत सारी फ्लावरिंग होती है रोज़ के प्लांट में। और रोज़ के प्लांट के लिए एक ख़ास तौर से रोज़ फूड नाम से एक खाद आता है मार्केट में, वो सिर्फ रोज़ प्लांट में डालने के लिए ही आता है, उससे भी डालने से फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है। तो ये सारी चीज़ों को आप यूज़ करके इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग ले सकते हैं। और ध्यान रखें कि इस प्लांट को गीला ना रखें, ज़्यादा पानी ना डालें और फंजीसाइड पाउडर का एप्लीकेशन हर पंद्रह से बीस दिन में ज़रूर कर दिया करें ताकि आपका प्लांट हेल्दी बना रहे। तो आई होप आप लोगों को ये प्लांट वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स। आया होगा तो लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.